आदिवासियों की योगदान को मिटाने की कोशिश की गई विहार के जमोई में बोले पीएम मोदी प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जनजातिय गौरव दिवस पर विहार के जमोई पहुँचे जहां आदिवासि समाज के पारंपरिक डांस के साथ उनका स्वागत किया गया प्रधान मंत्री ने यहां आदिवासियों की योगदान को मिटाने की कोशिश की गई इसके पीछे स्वार्थ भरी राजनिती थी राश्ट्रिय जनजातिय गौरव दिवस है मैं सभी देशवासियों को और खास तोर पर अपने आदिवासि भाई बेनों को जनजातिय गौरव दिवस की बधाई देता हूँ मुझे बताया गया है इन परवों से पहले जमू में पिछले दो-तिन दिन बहुत बड़े पैमाने पर यहां के लोगों ने स्वस्चता का अभ्यान भारत्य जनता पर्टी के कारकरताओने भी स्वस्चता का बहुत बड़ा अभ्यान चलाया यहां के नागरिकों ने युवकों ने माता और बैनों ने खुद ने भी इसको आगे बढ़ाया इस विशेश प्रयास के लिए मैं जमुई के लोगों की भी बहुत-बहुत सराना करता हूं साथियों पिछले वर्ष आज के जीर मैं धर्ती आबा बिर्शा मुंडा के गाउं उली हातु में था आज उस धर्ती पर आया हूं जिसने शहीद तील का मांजी का सौर्य देखा है लेकिन इस बार का ही आयोजन और भी खास है आज से पुरे देश में भगवान बुर्शा मुंडा की डेड़ सोवी जन्म जैन्ती के उत्सर सुरू हो रहे हैं ये कारकाम अगले एक साल तक चले गई है मुझे खुशी है कि आज देश के सेंकडों जिलों के करीब एक करोड़ लोग जरा जुमई के लोग गरव करिये ये जमुई के लोगों के लिए गरव का दिन है कि आज देश के एक करोड़ लोग टेकनोलोजी के माध्यम से हमारे इस कारकम से जुड़े हैं जमुई से जुड़े हैं मैं सभी का अभिनंदन करता हूँ अभी मुझे यहाँ भगवान बिर्था मुंडा के वहुंसच श्री बुद्राम मुंडा जी का भी स्वागत सतकार करने का सवभागी मिला है सिद्धो कानोजी के वहुंसच श्री मंडल मुर्मूची का भी मुझे कुछ दिन पहले ही सतकार करने का सवभागी मिला था उनकी उपस्तिती से इस आयोजन की शुभा और बढ़ गई है साथियों दर्ती आबा बिर्शा मुंडा के इस भव्यस्मरण के बीच आज छे हजार करोण रुपे से अधिकी परियोजनाओं का सिलान्यात और लोकारपन हुआ है इन में मेरे आदिवासी भाई बेहनों के लिए करीब देड़ लाख पक्के घरों के स्विकृती पत्र है आदिवासी बच्चों का भविश्च भारने वाले स्कूल है होस्तेल है आदिवासी महिलाओं के लिए स्वास्तस विदाएं है आदिवासी खेत्रों को जोडने वाली सैंकडों किलोमेटर की सडके है आदिवासी संस्कृति को समर्पित म्यूजियम है रिसर्ट सेंटर है आज 11,000 से अधिक आदिवासी परिवारों का अपने नए घर में देव दिपावली के दीन गिरह प्रवेश भी हो रहा है मैं सभी जन जातिय परिवार जनों को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों आज जब हम जन जातिय गवरव वर्ष की शुरुवात कर रहे हैं तब ये समझना भी बहुत जरूरी है किस आयोजन की आवसकता क्यों हुई ये इतिहास के एक बहुत बड़े अन्याय को दूर करने का एक इमांदार प्रयास है आज हदी के बाद आदिवासी समाज के योगदान को इतिहास में वो सान नहीं दिया गया जिसका मेरा आदिवासी समाज हकदार था आदिवासी समाज वो है जिसने राज कुमार राम को भगवान राम बनाया आदिवासी समाज वो है जिसने भारत की संस्कृति और आजादी की रख्षा के लिए सेंक्रों वर्षों की लिड़ाई को नित्रत दिया लेकिन आजादी के